हेलो स्टुटेंट्स आई सेल्फ नितिन सेंग फ्राम चानक्या कालेज आफ एजुकेशन बितिया आज मैं यस सेवन सब्जेट कोट के अंतरगर यूनिट फैस्ट में सीखने सिखाने के विविद संसाधन के बारे में हम चर्चा कर रहे थे सीखने सिखाने के विविशन शाधन में हम लोग ने गडित प्रियूक शाला मैथमेटिक लेबोटरी को जान चुके थे कल इसी कड़ी में हम गडित कलब के बारे में देख रहे थे मैथमेटिक कलब क्या है उसको हम लोगों ने थोड़ा देखा था कि इसमें अनवचारी रूप से प्रत्रेक शाधर की कुछ न कुछ विशिष्टाएं होती हैं जो शामाने कच्छा में प्राया प्रकट नहीं कर पड़ता लेकिन जब कोई शाधर कलब में जाता है और शाधर उसे अनवचारी रूप से मिलते हैं मित्रवत रूप में मिलते हैं जब उसे चर्चा करते हैं तो उसकी प्रत्रेवाएं बाहर आती हैं जब उसकी प्रत्रेवाएं बाहर आती हैं तो उस बात को ध्यान में रखकर शाध शक्री रहता है इस प्रकार से पाठी सघ्र यहां में गणित्र क्लब का बहुत महत्थपूरी युग्दान है इसे ज्याना स्थाय होता है और बात शात्र में आत्म श्वास प्याँ होता है इस कडि में गणित्र गंडित कलब बनाने के कुछ वधेश्च थे, सैच्छिक वधेश्च थे, वधेश्च को हम लोग जानने का प्रयाश करते हैं। पहला, गंडिती सम्मंदी कार्यों में दक्षता परदान करना तधा विद्यार्थियों में आत्म बिश्वाश उत्पन करना। इट मेंस कि छाद्र जो गनती कारे होते हैं आज लाइक्स करिद के छोटे छोटे प्रेक्टर्स को आपरेशन्स को जान सकेंगे इसकी उनकी कैपसिटी शमताएं परदा हो जाएंगी उनमें सामर्थवान हो जाएंगे कि जिससे उस गनित के छोटे-छोटे प्रत्य को में आत्म विश्वास होगा इश देश इसे गणित क्लप को डिजयाइन किया गए गणित क्लप को लिया गए गणित में रुच्श उत्पन करना गणित कि यह कहा गया है कि नीरस भी से है नीरस भी से इसलिए कहा गया क्योंकि वह मुझा हो जाता इस है जिस उसरे समझवी वांते नहीं आती हैं कंसेपट के लिए नहीं रहतें तो यह इतना आशान है उतना ही कठिन हो जाता है इसकी रोख्यकटा बनाने के लिए ज्ञातरों में के कनसिप्ट को तिया गया इसके डेजाइन करने का ये मुक्ष अुदेश कहा जाता है नेस्ट गणिती शम्मन्धी समस्याओं को हल करने में सहायता प्रदान करना गणित की जो समस्याएं होती ہیں उसको चात्र इसमें भी सहाईता प्रदान किया जाता है इस उद्धेश गणिद कलब को डियान किया गया इसका उद्धेश पहले हिं बता दिया गया चैटर जब हम खच्छा खच्छा में मिलते हैं छाज से ओपचारी रूप से मिलते हैं लेकिन जब अनपचारी रूप से गणित किलब में वेजी बच्चे से मिलेंगे बच्चा संकोश नहीं करें गाएगा। और जब उसको निखाडने का मौका मिलेगा उसका सहयोग दिया जाएगा तो इसमें आत्मिश्वास की भावना पर डिबलफ होगी और वह गणित की जो प्रत्या हैं कंसिप्ट्स हैं उसको भी होगा हल कर लेगा और उसको हल करने में इसकी सहायता मिलेगी अपने हीजिटेश करने के लिए इस गणित क्लब को मनाया गया था गणित क्लब में जब शाद सामूही गुरूप से उसमें कारी करते हैं एक दूसरे से कोपरेट करते हैं सहयोग करते हैं तो उसमें सहयोग की भावना डिबलफ होती है सहयोगी प्रभित का विकाश होता है इस उदेश एक छात्रों में सहयोगी प्रभित का विकाश हो इसलि चले आगे शलते हैं गणित कलब में के कारे गणित कलब के कारी क्या क्या है गणित कलब में कैसे कैसे कारी को रखा जाता है किस की से कारी को डिजाइन किया जाता है देखते हैं पहला खाली शमय बितीत करने हैं तो कारिकरम मनाना जब खाली समय हो जब कच्छा कच्छ की हो पारहीं हो भी हो उससमय हम कुछ bena कुछ कारिकरम बना कर सकते हैं इस जो है प्रोग्राम कर देजाइन कर कि हम उस गणित कलब में अपने बेवहारी ज्यान का परचे छात्रों को रूबरू करा शकते नई समस्या का शहमधान करने के लिए नई समस्या को उसे आउगत कराने के लिए हम गणित कलब पर कारिकरम बना शकते हैं नेश्ट और चारिक रूप से सिच्छा प्रदान करने केंदर के रूप में कारे करना, जब हम कच्छा कच्छत में बच्चे को प्राते हैं, मतलब जहां पर कोई बांडेसन नहों, नेश्च्छत स्ञीमा नहों, नेशित सिच्छक ना हो जहां के सब अनिश्चित हो उस कंडिशन में अनौपचारिक रूप से भी हम सिच्छा प्रदान करने के केंदर के रूप में भी गणित कलब का उपयोग कर सकते हैं का अनidor का कारी के हम वहां पर कच्छा कच्छ के देलताओं को कम कर देंगे और अनौपचारिक रूप से त데क उस अस्थानों तक पहुचाना कलब में जो जो कार दच्छ कार दिये जाएं उस कार को एक सिस्टमेटिक वे में हम विवस्थित करके एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक कहरी कर सकते हैं पहुचा शकते हैं इस प्रकार की यूजना भी हैं हम गनित कलब में बना शकते हैं गनित प्रकार के गणती कारिक्रमों का आयोजन कराना जैसे भांशन निबंध प्रेश्ण मंच और क्विज का मतलब छोटे छोटे कोस्टिन्स होते हैं साल्ट फार्म में इसे बच्चें को कराया जा सकता है अच्छा गणती कारिक्रम आयोजन कराना मतलब कि गणती के ऐसे छोटे छोटे कारिक्रम जो बच्चे साज भाव में कर दो घंठी के रूप में बहुत्पर प्रेश्ण मंच बच्चों के दो को एक ही मंच पर दो गुरूप बना करके एक ग्रूप कि द्वारा प्रश्ण पूछ जाएगा दूसरा कुरूप उसका निया स्ताराण करेगा से बच्चों में आपसी समझ की द्वारा इसकी भी तैयार किया सकता ऐसे कार्यकरम भी कराया जाए की कराना की मतलब 5 सेकंड में दस कोष्ण का समधान करना या दस कोश्चन में तनी कोश्चन को बच्चों के लिए रूब वर्युकरा देना या कि इस प्रकार के की मिवा घ्ञुच की रूप में भी बच defence करा bet यह सब कार Méद गुच्च की हम गनित कलब के अंतरगत करते हैं यह इसका मुख्यकार होता है नेश्ट गनित समाचारों को चात्रों में प्रशारित करना गनित के जो फैक्शुल्स न्यूज होते हैं फ्रैक्स होते हैं उसको भी एक स्टुडेंट से दूसरे स्टुडेंट तक दिस्टिब्यूट कराना प आध्यम से ही हो सकता है गणित क्लब के माध्यम से भी किया जा सकता है कि हम गणिती शमंदी जो निस्कर्स निकाले गए हमने जो गणित के तथ्थ सीखा उसको हम अपने दूसरे छात्रों तक कैशे हम प्रशारित कराएंगे कैशे उस सोहा तक पहुझा पाएंगे इसके कर दाट्र समाज लव और सब्सक्राइब को इसके कुछ संगठन है गणित क्लब के length के बारे में देखते है कैसी आइन्हां हर होते हैं गणित क्लब जब कोई क्लब चलाने हैं तो उसमें कुछ नियम नहीं rumors regulations होते हैं पदाधिकारी होते हैं सरचनाएं होती हैं संस्था का Madrid Club कोई नाम रखते हैं ऐसा कुछ बंड क्लब होते हैं ऐसा कुछ घंड की क्लब कोई कोई उत्यश होता है अर्थात यहां करोकरते हैं का क्लिपफ समय त्याद होता है जैसे उसमें जो पशादिकार कारी करेंगे समचालित करेंगे उसको उनकी रास कितनी दी जाएगी उसका भी डिजाइन करें उपने का समय क्या है इसके भी बावंडिंग होती है इस प्रकार से गणित क्लब संगठन के बारे में यह तथ दिये जा शकते हैं यह बात पताई जा शकती है कि इसको हम इस प्रकार से वे उस्थित रूप में अरगनाइज कर सकते हैं कि संस्था का क्या नाम है संस्था के क्या इसके पदाधिकारी कौन-کون से हैं कौन-कौन से अधिकारी हो छाटे हैं आरे भट गडनित कलब का नम लिया उसके क्या-क्या उदेश ते सिलानी क्या-क्या इसक ön भी उह उन्हीं को राशत कित्या कि लिएर करना चाहिए्ज इसके क्वालाब बॉप्री होने का समय क्या है इत्याद बातों को ध्यान देते हैं कि साथस केन आप कर सकते हैं कि के आगे चलते हैं इसी कली में आज हम गणित मेले हैं कि वा distract करते हैं मैं लोग होने देखा सिखने सिखाने के बैभी संच्छादन में कर द प्रियोक्षाला के करते हैं बिद्याले में मेले का आयोजन बहुत ही लाफकारी होता है जैसे बिज्ञान मेला क्राप्ट मेला गणित मेला इन मेलों से बिद्यार्थियों द्वारा तयार किये के माडलों वस्तूओं को प्रद्रश्ण किया जाता है हम अपने बिद्याले में गणित के मेले का आयोजन कर सकते हैं जिसमें गणित संबंधी माडलों खेलों वस्तूओं पजल्स इत्याद प्रद्रश्ण किया जा सकता है अब हम थोड़ा समझाते हैं आपको कि गणित मेला क्या है जैसे हम एक प्रकार से प्रंदरशनी करते हैं उसी प्रकार से गणित का मेला लगा शकते हैं भिन भिन वराइटी के फंक्सन आपरेट फंक्सन सरक करके भिन भिन काडिकरम आयोजीत करा शकते हैं जैसे गणित मेला आयोजीत कराते प्रदरश्रम करने के लिए माडल बनाएंगे वस्तु बनाएंगे कोई यह जिसे बाद से टाइप के थिंग उसको दह आयोजित को करने के बाद उस भी ड्याइले में मेले का आयोजन कहें देंगे विसका जैसे बड़ा लाभकाटी भी होता है इससे गंड संस्भंधि खेलों का एउजन कर सकते हैं गणित की कुछ वैस्तों पदरशित किया जा सकते हैं जैसे गणित के प्रश्णमंच मेले में हम गणित के प्रश्णमंच का भी आउजन करा सकते हैं बाद बीवाद करा सकते हैं गनित पर कोई फिल्म या नाटक दरशित कर सकते हैं उस मेले में गनित के जो पजल्स होते हैं प्रत्य सोते हैं पहिलिया होती है उसको भी हम मेले में करा सकते हैं उसका भी आयोजन एक अलग गुरुप में करा सकते हैं इसका मतलब तमाम क प्रगण में गणित मेले का युजून कराएंगे तो बच्चा बहुती सहज भावों में बहुती को आप तुसायोग की भावना से इन तमाम करक्रमों में भाग लेगा उसकी इन कवसलों का भी विकास होगा जिसे इक गणित देशी प्रक्रिया से डरेगा नहीं भैवीत नही प्रशन के द्वारा प्रशन रंगमंच के द्वारा बाद विवात के द्वारा अपने स्कील्स को डिवलप कर सकता है जिस प्रकार हमने गणित क्लब की उद्देश देखे थे उसी प्रकार से गणित क्लब के गणित मेला का भी उद्देश देखेंगे आप पहले इसको देश्च है, गनित मेले में सिव देश्च जैसे कलप क रही छात्रों में गनित के प्रषा हो अब करना हम की तो घ्रमा के नहीं रहेगा उसका er कर이करम का कोई आउचित दी की नहीं है इसलिए पहला ही करक्रम कि हम उसमें क्या करें बच्छे को इंटरस्ट बना दें बच्चे मेले में उसको विजिट करने के लिए हमारे सहर के नजदी की प्रांगड के या हमारे नजदे की सहयोगी लोग हमारी समाज से समंधित लोग जब आएंगे तो हमारे जो नवाचारों हम पत्रशित करेंगे जो चीज़ें हम पजल समाज बादों से वह आं जिन मानस भी लौभ होनी थोगा इस उद्देश गणित में लेकाया वंजन किया जाना चाहिए नवाचार को प्रशाहिद करना नवाचार का मतलब हमने नई टिकनलोजी का क्या विविकास किया मेले मिए यह भी दिखाने का प्रियाश करें यह प्रोजेक्टर सब्सक्राइब करते हैं नई चीजों करने के लिए बच्छों को प्रशाहित करते हैं इस उद्देश के लिए गणित मेले कायोजन किया जाता है स्रुजनात्मक्ता का का विकास का मतलब creativity शे है बच्छा कुछ करने कर गुजरने च्छमता से योगिता से है जब हम कुछ नया करते हैं जब हम कुछ नया करने का प्रयाश करते हैं तो छीशें उसके लिए कितनी कठ़िनाई आती हैं क्या समस्याई आती हैं क्या-क्या विचार आते हैं किसी कारी को करने के लिए उस प्रकार से हम मेले कायोजन करते हैं जात्रों में आटमक संठी का काषित का सहूँ गश हिसके йल्ब से समयज में उन्ने ठीर अवक्ष के और ने हैं कोई से चालता है हमारे युइश्टुरेंट से हैं उसमें बेन बेन स्कील्स का विकास हो कि हम र değildick मेले के उतुक्त बनाते हैं कि हंने कवसरौों में fredas करने के लिए हम हम शात्रों जाषिश है गणित के नाटक के प्रती हमने बताया गणित बाद बीवाद मन्च बाद प्रस्ट मुंख प्रत्रशन बिधाइवाद प्रत्रशन निभी बताया पजल गणित के पजल यह सब जो किल्स होते है इसका इम हैस्त आज घरणित मेलों का है अज हम घरणित मेलों का आयोजन या गणित मेलों का महत्तु क्या है इसकी बात दिखते हैं इसका इंपारिटेंस क्या होता है छात्रों में स्राइब ऐसी विसनाटमयत्हा का विकाश होता है यह मतलब सूछने के नए नई चीजों की विचार करने की काथ कर सकता है धूरित्मेले से अपने इस सबसे बड़े इंपाइबने मीलता है कि रिभी है स्वा शबुश्यक होता प्रितिवहों को पुरुशान शम्मान मिलता है मेले में गणित मेले के कर दोआ तेकी दौधा के दौारा स्रीजन सील्टा के दौारा प्तरशित करते हैं। सब्सक्राइब समाज के लोग Мыले में देखते हैं तो बच्छा बहुत से यहना सुन प्राइब होता है तौधा उसको सम्मान भी मिलते हैं। उसको अपने बत्वा का प्रोशाण नो सम्मान मिलता है इसलिए गणच्छमयले का इंपाल्टेंस एक से क मत्षा कच्छ ला खाया के लिए उत्याधिया की बढ़ जाता है मेले में छात्र कई प्रकार की ऐसे बाते सिखते हैं जो कछा में नहीं सिफ बाते हैं इसमें जाहिर सिमाते हैं इसलिए जो छात्र होते हैं स्टुडेंट्स होते हैं वह अनफचारिक रूप से अपने सिच्चुकों से मिलते हैं इस कड़ी में जब हम अनुपचालिक रूप से बिना किसी बंधन के भाय से डर से मुक्त वात्ता उनन में जब हम अपनी समश्या को रखेंगे उससे जो हमारे पास सक्ति होगी जो इसकिल्स होगी तर्क सक्ति होगी लाजिकल पावल होगा दर्शन सास्त्र होगा उससे जो हमारे स्किल्स सोलूसन उसके निकलेंगे समाधान समश्या कर निकलेगा तो वो हमारी नए स्रिजन सील विचार होगे जो हमारी नए स्रिजन सील सक्ति का विकास होगा ये जो क्रियेटिव नए स्रिजन सील सक्ति का विकास होगा ये किसी कच्छा कच्छ में नहीं प अच्यां पतराशित कर सकता है इसलिए मेले इंपार्टस बढ़ता है पुरतिबाहों की खोज वह होती है हमक ही यह जान पाते हैं किuma क допुस्त में हम jan़ते हैं हम जान है कि कवं में प्रतिबाहों की खोज हो गही कि गणित आम व्यक्तियों मे लोग फ्री उती ॏ इसका इंपाइटन्श यह भी है गणित आम व्यक्तियों में लोगлемत प्री भी होती इस प्रकार से यह गणित मैले का महत होता है, इंपाइटन्श होता है इसके लिए हम गणित मेले का आयोजन कर सकते हैं मेले का आयोजन कैसे करते हैं दो लाइन में दखते हैं मेले का आयोजन हम विद्याले में वर्स में एक बार गणती मेले का आयोजन किया जा सकता है इसके लिए पूरी योजना बनाकर कारे विवाजन किया जाना चाहिए फिर योजना को लागू करना चाहिए बिबिन कारिक्रमों जैसे निस्पच नेड़े लेने हेथ कमेटी का गठन करना चाहिए आईजनों के पशाद उसकी समिच्छा कियानी चाहिए ये इंपार्टेंश होता है कि कोई भी कारिक्रम जब अरगनाईज करते हैं तो उसकी समिच्छा करना अत्यनता उश्यक होता है विना समझ्चा कि उसकी कमियों उसके फायदों उसकांस को भरपाई हम नहीं जान पाते हैं इसलिए ये हम अपने बीद्याले में गरितमेले कायोजन करा रहे हैं तो उसका पूरा निस्पच्छी उजना पूरी बनानी चाहिए और निस्पच्छी उजना बना करके चात्रों को विभाजित कर देना चाहिए कि ये वर्ग ये गुरूपिये कारी करेगा ये वर्ग ये गुरूपिये कारी करेगा चात्रों के अलग अलग गुरूप के द्वारा अलग अलग कारियों का विभाजित कर देना चाहिए किया जाना चाहिए शसे क्या होगा तो जो मेरक कारेगरम होगा निस्पच बनेगा उसके लिए अलग-अलग कमेटी बनानी कि चाहिए उसका मेटी को आयोजन के परक्याद जब मेला का कारेगरמं खतम हो जाए तो उसकी समिछा कि जाननी चाहिए इस विए हमारे कमीपों को निकलने का मौक्त मिल के लिए थैंक्यू क्लास आज के लिए वैसे इतना ही अब हम आपसे गुजारिश करते हैं आप लोगों को शूचना देते हैं कि आप इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवस्च करेंगे वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लाइक करें सेयर करें और सब्सक्राइब चैनल को ताकि आपको इसके भाड़ा अब्ट मिल सके कल की कड़ी में हम कम शामगरे में बनने वाले अधिकम शामगरी कम कीमत में बनने वाले अधिकम सामगरी जो सीखने सिखाने के बिवित संसाधन की रूपे में हो सकते हैं अब तक हमने शीखने सिखाने के बिवित संसा टिक फेयर के बारे में हम लोगों ने देख लिया अब हम देखेंगे कम कीमत में अधिकम शमगरी बनाना उसको कैशे बनाएंगे इसलिए आज के लिए बस इतना ही थैंक्यू क्लाश